Hello friends, welcome back to my channel. So friends, body grooming की बात की जाए तो सबसे पहले सामने वाले का ध्यान जाता है हमारे फेस की तरफ। ऐसे में फ्रेंड्स हमारे कानों के आसपास या फिर ओंठों के ऊपर बाल नज़र आने लगे, unwantedhair दिखाई देने लगे सामने वाले को, और ऐसे में हमें कोई टोक दे कि तुम्हारे तो कानों के आसपास दाढ़ी मुंह जैसा नज़र आने लग गया है, तो ये सुनने में बहुत ही ज़्यादा बुरा लगता है। इनको रिमूव करने के लिए वैसे तो फ्रेंड्स बहुत सारे मार्केट्स में ट्रीटमेंट्स अवेलेबल हैं, लेकिन मैं आप सभी के साथ homeremedy शेयर करती हूँ क्योंकि ये एकदम नेचुरल होता है। नेचुरल तरीके से यदि हम अपने facial hair को रिमूव करेंगे तो ये हमारे स्किन पर किसी तरीके का भी डैमेज नहीं छोड़ती है। एंड साथ ही धीरे धीरे आप देखेंगे कि आपकी जो hair ग्रोथ है एकदम ना के बराबर हो गई।
सो
तो आज जो gharelunuskha मैं आप सभी के साथ शेयर करने जा रही हूँ, रेमेडी फ्रेंड्स आपके unwantedhair को तो दूर करेगी ही,
ये साथ ही आपकी स्किन पर वाइटनिंग का भी काम करने वाली है। यदि आपके चेहरे पर दाग धब्बे हैं तो उन्हें भी ये लाइटन अप करेगी।
तो आज का ये वीडियो उन लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा स्पेशल होने वाला है जो अपने facial hair से बहुत ज़्यादा परेशान है। सो फ्रेंड्स, पूरी प्रोसेस को समझने के लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, तभी आप इसे अच्छे बेनिफिट्स ले सकेंगे। सो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि आज का ये वीडियो आपको ज़रा सा भी हेल्पफुल यूजफुल लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। इस तरीके की और वीडियोस देखने के लिए चैनल को विद बेल आइकन सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सो बिना देरी करते चलिए आइए फटाफट से अब हम अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं।
सो फ्रेंड्स देखिए, यहाँ मैंने इस रेमेडी को बनाने के लिए सबसे पहले लिया है एक क्लीन बाउल। उसमें फ्रेंड्स फर्स्ट इंग्रेडिएंट जो हम ऐड करेंगे वो है aloe vera gel. Friends aloe vera gel जो है उसमें इतनी अच्छी प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं जो कि हमारे स्किन को काफ़ी ज़्यादा ग्लोइंग बनाने में भी हेल्पफुल रहता है, स्किन को बहुत अच्छे से मॉइस्चराइज भी करता है। इसके साथ ही फ्रेंड्स इसमें मैं ऐड करूँगी पोटैटो जूस यानी कि आलू का रस। फ्रेंड्स ये मैंने थोड़ा सा आलू लिया, उसे अच्छे से वॉश किया, कद्दूकस किया एंड इस तरीके से एक चम्मच के करीब मैं इसमें एलोवेरा में जूस इसका ऐड कर दूंगी एंड इन दोनों चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स आलू के रस की बात की जाए तो ये हमारे चेहरे पर होने वाले दाग धब्बों को लाइटन अप करता है। फ्रेंड्स कुछ लोगों की स्किन पर वैक्सिंग कराने से या फिर तरह तरह की क्रीम यूज़ कर ली है केमिकल वाली उन लोगों ने, तो उनकी स्किन काली पड़ने लगी है। तो ऐसे में ये वाली रेमेडी यदि आप ट्राई करेंगे तो स्किन की जितनी डार्कनेस है, कालापन है, वो भी दूर होगा एंड unwantedhair भी आपके रिमूव होंगे। तो इन दोनों चीज़ों को फ्रेंड्स अच्छे से हम मिक्स कर लेते हैं। साथ में मैंने इसमें आधा चम्मच के करीब फ्रेंड्स जो है कोकोनट ऑयल भी ऐड किया था। उसके साथ ही फ्रेंड्स इसमें आधा चम्मच के करीब हम इसमें ऐड करेंगे वाइट कोलगेट, जिसमें ब्लीचिंग प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं जो कि स्किन को डीपली क्लीन भी करता है एंड स्किन की जो अंदर unwantedhair की जो रूट्स होती है उन्हें भी काफ़ी ज़्यादा वीक बनाता है। ऊपर से ये हमारे hair को ब्रेकेज करता है क्योंकि हमारी स्किन पर ड्राइनेस का काम करता है। सो बहुत ही आसानी से इस तरीके से आपके unwantedhair को ये रिमूव करता है। साथ में फ्रेंड्स इसमें हम ऐड करेंगे चुटकी भर इनो। यदि इनो नहीं है तो बेकिंग सोडा यानी कि मीठा वाला सोडा भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं।
अच्छे से सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स, बेकिंग सोडा को आप डायरेक्ट अप्लाई करेंगे तो वो ठीक नहीं है, उसको इस तरीके से डिल्यूट करके आप अपनी स्किन पर लगाएंगे तो काफ़ी अच्छे रिजल्ट आपको मिलने वाले हैं। तो इस तरीके से आप इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। वन बाय वन करके आप बाउल में लेते जाएंगे एंड मिक्स करते जाएंगे। एक साथ सारी चीज़ों को डालने के बाद मिक्स करेंगे तो रेमेडी आपकी ढंग से बनकर तैयार नहीं होती है, फिर आपको फ्रेंड्स अच्छे से रिजल्ट नहीं मिलते हैं। तो बिल्कुल आप मेरे मेथड के अकॉर्डिंग इस रेमेडी को बनाइएगा। देखिए ये रेमेडी जो है इस तरीके से थिक बनानी है आपको, इसकी कंसिस्टेंसी का खास ख्याल रखेंगे वरना आपको लगाने में प्रॉब्लम होगी। तो यहाँ मैंने थोड़ी सी ये रेमेडी बनाई है आपको लाइव टेस्ट करके दिखाने के लिए।
तो देखा फ्रेंड्स, आपने कितनी आसानी से घर की ही चीजों से हमने इस रेमेडी को तैयार कर लिया है। स्किन पर कैसे अप्लाई करें जिससे कि आपके unwantedhair भी रिमूव हो जाए एंड स्किन पर वाइटनिंग लाइटनिंग का भी काम करे। तो चलिए आइए ये भी देख लेते हैं।
तो फ्रेंड्स, यहाँ मैं आपको अपने पैर की जो hair ग्रोथ है उसे रिमूव करके दिखाने वाली हूँ कि किस तरीके से ये रेमेडी आपकी स्किन पर रिजल्ट देने वाली है, मीन्स आपके unwantedhair को रिमूव करेगी। तो फ्रेंड्स, इस रेमेडी को स्किन पर लगाने से पहले आप अपनी स्किन को अच्छे से वॉश कर लीजिएगा, क्लीन कर लीजिएगा। तो यहाँ मैं एक वेट हैंकी की हेल्प से अपनी स्किन को अच्छे से क्लीन कर लूँगी। मेरी स्किन पर हल्का सा जो है फ्रेंड्स मॉइस्चराइज़र लगा हुआ था, जिसे मैंने इस वेट हैंकी की हेल्प से अच्छे से रिमूव कर दिया है। hair ग्रोथ आप देख सकते हैं, I think कैमरे में अच्छे से विजिबल हो पा रहा होगा। सो फ्रेंड्स, ये जो रेमेडी हमने बनाकर तैयार की है, इसे आप स्पून की हेल्प से, फिंगर की हेल्प से या फिर ब्रश की हेल्प से कैसे भी आप जैसे में भी, अ, लगाने में कंफर्टेबल हो, इस रेमेडी को अपनी स्किन पर अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, एक थिक सी लेयर आप अपनी स्किन पर इसकी अच्छे से अप्लाई कर लेंगे। फ्रेंड्स, इस तरीके की रेमेडीज़ मैं ट्राई करती रहती हूँ, आप सभी के साथ वीडियो भी शेयर करती रहती हूँ। तो इसकी वजह से फ्रेंड्स क्या हुआ है कि मेरी स्किन पर इन रेमेडीज़ का इतना असर हो गया है कि मेरी जो hair ग्रोथ है वो बहुत ही हल्की हो गई है एंड दोबारा जल्दी वापस भी नहीं आती है। कई बार मैं फेस के जो एक दो hair होते हैं उन्हें रिमूव करके आपको दिखाती हूँ, लेकिन आपको अच्छे से कैमरे में विजिबल नहीं हो पाता है। इसलिए आज मैं आपको अपने पैर की जो ग्रोथ है उसको रिमूव करके दिखाने वाली हूँ ताकि आप पास से आसानी से देख सकें एंड समझ सकें। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस रेमेडी को यदि आप स्किन पर अप्लाई करना चाहते हैं तो एक बार छोटा सा पैच टेस्ट कर लीजिएगा कि आपको किसी तरीके की कोई प्रॉब्लम तो नहीं हो रही है। वैसे तो ये नेचुरल है, केमिकल फ्री है, तो आपको इससे कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ आप देख सकते हैं फिंगर की हेल्प से धीरे-धीरे स्प्रेड करते हुए hair ग्रोथ के ऊपर इस रेमेडी को हम अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे। फ्रेंड्स, इस रेमेडी की खास बात यह है कि आपके unwantedhair को तो ये दूर करती ही है, साथ ही स्किन पर होने वाली
टैनिंग, कालापन उसे भी ये दूर कर दिया। कुछ लोगों की फ्रेंड्स केमिकल वाली क्रीम यूज़ कर लेते हैं जिसकी वजह से उनकी स्किन काली पड़ने लगती है, तो उस पर भी अच्छे से रिजल्ट देती है। हाँ, इस homeremedy को मैंने अपनी स्किन पर अप्लाई कर लिया। पाँच सात मिनट के लिए आप स्किन पर इसको ऐसे ही लगा रहने देंगे ताकि आपकी स्किन पर अच्छे से ये रिजल्ट दे। तो यहाँ फ्रेंड्स मुझे पाँच सात मिनट हो गए आराम से। उसके बाद फिंगर की हेल्प से इसी रेमेडी के ऊपर आप सर्कुलर मोशन में इस तरीके से मसाज करेंगे, जिससे क्या होगा,
जो hair जो है आपका unwantedhair वो ऊपर से सॉफ्ट होगा एंड उसकी रूट्स उतनी ही ज़्यादा वीक होने लगेंगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस तरीके से आप पूरी रेमेडी के ऊपर फिंगर से हेल्प से इस तरीके से मसाज करेंगे। रेमेडी यदि आपकी बहुत ज़्यादा ड्राई हो गई है तो कुछ ड्रॉप्स पानी की डाल के भी आप मसाज कर सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स वेट हैंकी की हेल्प से आप अपवर्ड डायरेक्शन में इस रेमेडी को जब रिमूव करेंगे तो आप देखेंगे आपके unwantedhair रिमूव हो जाएंगे। वन टाइम के एप्लीकेशन से आपको रिजल्ट नहीं मिले तो आप इस रेमेडी को कंटिन्यू रख सकते हैं, ये आपको बहुत अच्छे रिजल्ट जल्द ही देगी।
तो इस तरीके से अपवर्ड डायरेक्शन में इसको मैंने रिमूव कर दिया है, सारे unwantedhair आप देख सकते हैं रिमूव हो गए हैं। फ्रेंड्स, मैं इस तरीके की रेमेडी जैसा कि मैंने आपको बताया ट्राई करती रहती हूँ तो hair बहुत ज़्यादा वीक हो गया है, hair का रूट तो बहुत आसानी से निकल जाता है। आप भी इस तरीके की रेमेडी को कंटिन्यू रखेंगे तो आपकी hair ग्रोथ भी एकदम ना के बराबर हो जाएगी एंड दोबारा जल्दी वापस भी नहीं आएगी। तो इस तरीके से फ्रेंड्स आप रेमेडी को थोड़े से प्रेशर के साथ अपवर्ड डायरेक्शन में करते हुए रिमूव कर देंगे एंड उसके बाद स्किन को अच्छे से वॉश कर लेंगे, क्लीन कर लेंगे। आप चाहें तो नॉर्मल पानी से यहाँ फेस को, लेग पर, जहाँ भी आपने इस रेमेडी को लगाया अच्छे से वॉश कर सकते हैं। यहाँ वेट वाइप की हेल्प से, कॉटन की हेल्प से मैं अपनी स्किन को अच्छे से ड्राई कर लूँगी, क्लीन कर लूँगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो आप देख सकते हैं जो hair ग्रोथ है एकदम रिमूव हो गई है। स्किन को अच्छे से क्लीन कर लीजिएगा, स्किन पर बिल्कुल भी रेमेडी लगा रहने नहीं देंगे आप। तो यहाँ स्किन को क्लीन करने के बाद मैंने स्किन को अच्छे से ड्राई कर लिया है। फ्रेंड्स, स्किन को मॉइस्चराइज करना आप बिल्कुल नहीं भूलेंगे। तो मैं आप सभी के साथ एक बहुत ही अच्छी facial hair removal जेल की रेसिपी भी शेयर कर देती हूँ, जिसे आप इस रेमेडी को लगाने के बाद इस क्रीम से आप मॉइस्चराइज करेंगे अपनी स्किन को डेली, तो जल्दी आपकी hair ग्रोथ भी जल्दी वापस नहीं आएगी। तो रेमेडी को बनाने के लिए फ्रेंड्स यहाँ आप चुटकी भर ऐड करेंगे एक बाउल में फिटकरी का पाउडर, उसमें आप आधा चम्मच के करीब ऐड करेंगे कोकोनट ऑयल। दोनों चीज़ों को आपस में अच्छे से मिक्स कर लेंगे कि फिटकरी कोकोनट ऑयल में घुल जाए। उसके बाद फ्रेंड्स आप इसमें ऐड करेंगे
एलोवेरा जेल। तो मार्केट वाला एलोवेरा जेल है उसी का आप यहाँ इस्तेमाल करेंगे। इस रेमेडी को फ्रेंड्स आप बनाकर एक वीक के लिए स्टोर आराम से कर सकते हैं, ये ख़राब भी नहीं होगी। एंड डेली आप अपनी स्किन पर इसे अपने unwantedhair वाले एरिया पर अप्लाई करके नाइट में स्किन पर लगा रहने देंगे तो आप देखेंगे धीरे धीरे आपकी जो hair ग्रोथ है जल्दी वापस भी नहीं आएगी।
और इस रेमेडी की यानी कि इस DIY moisturiser cream की या फिर आप कह सकते हैं इस facial hair removal जेल की फ्रेंड्स खास बात ये भी है कि आने वाले मौसम में जब हमारी स्किन ड्राई होने लगती है, यदि आप इसे अपने फुल फेस पर अप्लाई करते हैं तो आपकी स्किन पर फुल टाइम हाइड्रेशन भी देने वाली है। यदि आपकी स्किन पर बहुत ज़्यादा दाग धब्बे हो गए हैं, पिगमेंटेशन नज़र आने लग गया तो उसको भी ये कंट्रोल करेगी, स्किन को यंग टाइट ब्राइट बनाने वाली है। तो देखिए इस रेमेडी को मैंने बनाकर फटाफट से तैयार कर लिया है। यहाँ थोड़ी सी ही रेमेडी की रेसिपी जो मैंने आप सभी के साथ शेयर की है, आप इसे एक वीक से लेके पंद्रह दिन तक के लिए बनाकर इजीली स्टोर कर सकते हैं, ये ख़राब बिल्कुल नहीं होगी। तो फ्रेंड्स इस रेमेडी को मैं अपनी क्लीन स्किन पर, जहाँ पर हमने unwantedhair को रिमूव किया है, स्किन को वॉश कर लिया है, वहाँ पर हम इसे फिंगर की हेल्प से अप्लाई करेंगे।
सर्कुलर मोशन में मसाज करेंगे, अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे, मसाज करेंगे कम से कम एक मिनट के लिए ताकि आपके पोर्स में ये ईजिली चली जाए एंड आपको बहुत अच्छे रिजल्ट दे। फ्रेंड्स, ये आपकी स्किन पर फुल टाइम हाइड्रेशन देगी, स्किन को बहुत अच्छे से मॉइस्चराइज करेगी। फ्रेंड्स, सर्दियाँ जैसे कि आने वाली हैं, हमारी स्किन अभी से ही ड्राई होने लगी है, तो उस पर भी ये बहुत अच्छे से जो है नमी बरकरार रखेगी। तो इस तरीके से आप अपनी स्किन को अच्छे से मॉइस्चराइज करेंगे जहाँ की भी आपने इस रेमेडी के थ्रू हेयर रिमूव किए हैं। तो मॉइस्चराइज करना स्किन को बिल्कुल नहीं भूलेंगे। आप चाहें तो अपने फेवरेट मॉइस्चराइजर से भी अपनी स्किन को अच्छे से मॉइस्चराइज कर सकते हैं और इस जेल के इस्तेमाल से आपकी हेयर ग्रोथ भी एकदम ना के बराबर हो जाएगी। तो बहुत ही अच्छी रेमेडी है, मुझे इससे बहुत अच्छे रिजल्ट मिले हैं, तभी मैं आप सभी के साथ शेयर कर रही हूँ। सो क्यों ना इसे ट्राई किया जाए।
सो फ्रेंड्स, इस रेमेडी से जुड़ी कुछ और इंपॉर्टेंट बात भी मैं आपको बता देती हूँ कि यदि आपकी सेंसिटिव स्किन है फ्रेंड्स बहुत ज्यादा, तो एक बार पैच टेस्ट जरूर हाथ पर इस तरीके से कर लीजिएगा कि आपको सूट हो रहा है कि नहीं हो रहा है। वैसे तो ये हंड्रेड परसेंट नेचुरल है, ट्राई एंड टेस्टेड है, ये आपकी स्किन पर किसी तरीके का डैमेज नहीं छोड़ेगी। दूसरा फ्रेंड्स, आपकी बहुत ही ज्यादा हैवी हेयर ग्रोथ है तो इस तरीके की रेमेडी जो है आपको कंटिन्यू रखनी होती है, तभी आपको बहुत अच्छे से रिजल्ट मिलते हैं। वन टाइम के एप्लीकेशन से आप सोचें कि आपके एक साल भर के लिए हेयर गायब हो जाए तो ऐसा नहीं होता है। तो इस तरीके की रेमेडीज को आपको कंटिन्यू रखना होता है एंड किस तरीके की चीजों को यूज करना होता है और किन चीजों को नहीं, इसका भी खास ख्याल रखना होता है। जैसे कि फ्रेंड्स, आपने एक दो बार होम रेमेडी ट्राई कर लिया है एंड उसके बाद आपने अपनी स्किन पर रेजर या फिर थ्रेड वगैरह चलवा लिया है, तो उसके बाद आप सोचें कि आपके unwantedhair दोबारा आएंगे नहीं, तो ऐसा नहीं है। होम रेमेडीज ट्राई करते हैं तो इन पर भरोसा रखिए, ये आपको बहुत अच्छे रिजल्ट देती हैं। दूसरी चीजों का स्किन पर बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करिएगा। सो फ्रेंड्स, ये था मेरा आज का वीडियो। उम्मीद करती हूँ आज की ये होम रेमेडी आप सभी को पसंद आएगी। सो ट्राई जरूर कीजिएगा। रिजल्ट कैसे मिले प्लीज मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा एंड साथ ही कमेंट करके ये भी जरूर बताइएगा कि आप मेरी वीडियो को किस शहर से वॉच कर रहे हैं, ताकि मैं भी जान पाऊं कि मेरा वीडियो कहां तक पहुंच पा रहा है। चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट किया या फिर आज आप मुझे पहली बार देख रहे हैं एंड इस तरीके की वीडियोस देखना पसंद करते हैं तो आप सभी से रिक्वेस्ट है चैनल को विद बेल आइकन सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो को यहाँ तक देखा है, वीडियो से जुड़ी कोई भी बात यदि आपको पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। सो मैं Vibha इस वीडियो को अब यहीं करने जा रही हूँ एंड जल्दी मिलती हूँ एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप अपना खूब सारा ख्याल रखिए, इस तरीके की रेमेडीज ट्राई करते रहिए। Thank you for watching, bye bye.